हेलो एंड नमस्ते, welcome back to my channel. तो आज जो हम बनाने वाले हैं वो है Veg Malai Kofta. काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है, काफ़ी हेल्दी होती है क्योंकि इसमें बहुत सारी सब्जियों का हम यूज़ करेंगे आज। तो जो भी मेरे पास सब्जी अवेलेबल थी मैंने वो सारी डाल दी है, आपके पास जो भी हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली है बीन्स। बीन्स को आप बारीक से बारीक काट लेना क्योंकि जितना बारीक काटेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा उसमें टेस्ट आएगा और वो मुँह में नहीं आएँगी। और इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है दो से तीन मतलब फूल गोभी का, इसको भी हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। फिर इसके बाद मैंने लिया है पनीर, और अगर आपके पास पनीर नहीं है तो आप यहाँ पे उबले हुए आलू का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम एक एक करके सारी सब्जियाँ इसमें डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मटर को उबाल लिया था पहले से ही और इसे मैश कर देंगे। तो ये देखिए हमारी मटर कितने अच्छे से मैश हो गई है। अब इसके बाद हम इसमें जो हमने सब्जियाँ ली थी सारी ग्रेट करके वो डाल देंगे एक एक करके। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया पनीर, बीन्स और गोभी। फिर इसके बाद हम लेंगे एक शिमला मिर्च, मैंने एक नहीं लिया उसके हाफ लिया, मतलब अगर आपके पास छोटी है तो पूरी एक ले लेना, वो तो आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से एडजस्ट कर लेना जैसा आप बना रहे हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया प्याज, वो भी बारीक काट के। इसके बाद यहाँ पे जाएगा हरा धनिया। अब इसके बाद हम ऐड करेंगे बेसन। तो बेसन बेसन मैंने यहाँ पे कच्चा लिया, आप चाहें तो रोस्ट किया हुआ बेसन भी ले सकते हो, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। फिर यहाँ पे डालिए थोड़ी सी अजवाइन। उसके बाद यहाँ पे डाला है स्वाद अनुसार नमक। फिर यहाँ पे डाली है मैंने लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी और थोड़ा सा धनिया पाउडर। अब इसको हम पानी बिल्कुल भी नहीं मिलाएंगे, पहले अच्छे से इसको मिक्स करेंगे हाथों की हेल्प से। और इसमें इतने सारे मतलब वेजिटेबल में पानी निकलेगा, आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी पानी की। बहुत थोड़ा बहुत अगर आपको ज़रूरत हो तो आप कर सक ले सकते हैं। इससे अच्छे से बाइंड करेंगे। और ये देखिए आप कोई भी शेप दे सकते हैं, चाहे सर्कल दीजिए, मैंने ओवल शेप दी है। और ये देखिए हमारे सारे कोफ्ते एक एक करके तैयार हो गए। थोड़ी सी मुश्किल होती है इसको बाइंड करने में, बट हो जाता है। फिर अब हम इसकी तैयार करेंगे ग्रेवी। यहाँ पे मैंने लिया लहसुन, प्याज, अदरक और ये टमाटर। तो जो ये टमाटर और प्याज, लहसुन, इसको मैंने बिल्कुल भी बारीक नहीं कट करा क्योंकि ये सब मिक्सी में ही पीसेगा, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे मोटा मोटा जल्दी से चॉप कर लिया। अब हम लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, लहसुन। अगर आपके पास छोटी इलायची है तो उसको भी ज़रूर डाल देना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है उससे, बट मेरे पास थी नहीं तो इसलिए मैंने डाली नहीं है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। जैसे ही थोड़ा सा प्याज हमारा सॉफ्ट हो हल्का सा, वैसे हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। और यहाँ पे फिर ऐड करेंगे काजू और नमक। तो यहाँ से मैंने दस से बारह काजू लिए हैं। तो काजू से ग्रेवी एक तो थिक बनती है, ऊपर से टेस्ट भी अच्छा आता है, तो इस वजह से यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया था काजू। और इसको मैंने रख दिया था दस से पाँच से दस मिनट के लिए ढक के, ताकि अच्छे से गल जाए। और यहाँ पे अब इसको रख देंगे हम साइड में ठंडा होने के लिए।
और यहाँ पे लिया है मैंने एक छोटी सी कढ़ाई, उसमें डाला है सरसों का तेल। अब हम अपने कोफ्ते को तलेंगे। अगर आप कोफ्ते तलना नहीं चाहते तो आप स्टीम करके भी बना सकते हैं। तो जब तक हमारा यहाँ पर तेल गर्म हो रहा है तब तक जो हमारे टमाटर प्याज है अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, हल्का सा वार्म है बस। तो फिर इसको हम डालेंगे एक जार में और इसमें थोड़ा सा ऐड कर देंगे ठंडा पानी भी, ताकि अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बन सके। और इसका हम बना लेंगे पेस्ट। और यहाँ पर हमारा तेल अच्छे से जो है गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अपने कोफ्ते एक एक करके। तो आप कोफ्ते को आराम से डालना, मैंने बहुत आराम से डाला फिर भी थोड़ा सा तेल बाहर आ गया, तो आप लोग भी बहुत केयरफुली डालना। और इसको अब हम कर देंगे बिल्कुल स्लो गैस, ताकि कोफ्ते जो हैं वो अंदर से पक जाएं। और यहाँ पर जो हमारा पेस्ट था उसको हम छान लेंगे एक छन्नी से, और ये चम्मच की हेल्प से अच्छे से इसको हम छान लेंगे। जो भी इसका दरदरा पार्ट है, जो भी मसाले हैं जो हमने खड़े डाले थे, ताकि वो ऊपर ही रह जाए, और उसको कर देंगे हम साइड। और हमारा ये देखिए कितना अच्छा सा पेस्ट बन के तैयार है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड किया था। और अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे थोड़ा सा घी, और आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं या फिर घी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ली घी और थोड़ा सा बटर। इसके अंदर जो है मैंने डाल दिया कश्मीरी रेड चिली पाउडर, और उसके डालते ही तुरंत बाद हमें डालना है ये पेस्ट। अगर थोड़ी सी भी देर होगी तो लाल मिर्च जल जाएगी और वो पूरा उसका टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो आप कोशिश करना फटाफट से आप ये पेस्ट डाल दें। और ये देखिए कलर कितना अच्छा आ चुका है हमारा। और इसमें हम अभी ऐड कर देंगे थोड़ा सा मसाले, ताकि अच्छे से इसके साथ ही पक जाए। तो यहाँ मैंने डाला है थोड़ा सा गरम मसाला, धनिया पाउडर और बिल्कुल चुटकी भर हमने डाली है हल्दी पाउडर, और उसके साथ ही हमने डाली है तीखी वाली लाल मिर्च। तो यहाँ पे देखिए कैसे बॉईल आ रहा है और ये कैसे थिक हो रही है ग्रेवी। अब हम इसके अंदर डालेंगे जो हमने रोस्ट की है कसूरी मेथी वो, और ऐसे हाथों से रब करके डालेंगे तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम इसको चलाएंगे दो से तीन मिनट के लिए, और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी और इसको ढक देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। और जब जैसे ही हमारा ये पानी अच्छे से बॉईल हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे अपने कोफ्ते। तो एक एक करके आप सारे कोफ्ते डाल, तो यहाँ मैंने डाल दिए हैं सारे कोफ्ते और अच्छे से इसको मिक्स करके हम ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए। तो आप अपने हिसाब से देख लेना, जैसे ही ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो वैसे ही हमें गैस को बंद कर देना है। तो अभी हम यहाँ पे ढक के रख देंगे और मुझे लग रहा है कि ग्रेवी अच्छे से थिक हो चुकी है, तो मैंने यहाँ पे बंद कर दी है गैस। अब लास्ट में इसमें ऐड करेंगे हम मलाई। तो आप या तो बाहर की क्रीम भी ले सकते हैं या तो घर की मलाई भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो मेरे पास घर पे मलाई थी मैंने वो डाल दी है अच्छे से मिक्स करके उसको, और इसमें डाल दिया अब हरा धनिया। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे सच में। तो आप ये एक बार ज़रूर ट्राई करना। और इसके साथ मैंने बनाया था Lachhaa paratha. आप कोई भी रोटी पराठा या चावल कुछ भी बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो आपको अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो please like share subscribe to my channel. और ये recipe मुझे अगर आप बनाएं तो ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। या that's it, thank you for watching, follow for more, bye bye.